पूजा की थाली आई रात सुहागों वाली।
Hi friends, welcome to my channel. और मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बिल्कुल traditional makeup look for karwachauth. और karwachauth बिल्कुल आने ही वाला है फ्रेंड, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ बहुत ईजी और अफोर्डेबल makeup लुक आपके साथ शेयर करूँ। ये मैंने makeup लुक क्रिएट किया है PONDS BB CREAM की हेल्प से। और इसका जो आई makeup है फ्रेंड, मैंने फर्स्ट टाइम इस तरह का आई makeup ट्राई किया और जो इसका फाइनल लुक आया था बहुत ही औसम आया, आप देख सकते हैं। तो बहुत ही ईजी स्टेप के साथ मैंने आई makeup भी किया है और makeup भी बहुत ही सिंपल है, इजी है, अफोर्डेबल सारे प्रोडक्ट यूज़ किए हैं। होप ये लुक आप लोग को अच्छा लग रहा हो फ्रेंड। अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करना इस वीडियो को। और मैंने किस तरह ये लुक अचीव किया है वो आप देखेंगे वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करती वीडियो। सो फ्रेंड, मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ aloe vera gel as a primer and as a moisturiser, दोनों ही बहुत ही अच्छा काम करता है ये। और ये एक अफोर्डेबल makeup करना है तो आप Aleo vera gel को एज अ प्राइमर यूज़ कर सकते हैं। नाउ मैं यूज़ कर रही हूँ पॉन्ड्स का bb cream और ये भी मीडियम कवरेज के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर आप बहुत हैवी makeup या बेस नहीं चाहते हैं तो ये एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है bb cream. और इसको पूरे फेस में अप्लाई करिए इस तरह से डॉट डॉट करके, ताकि इवनली लग जाए। और नेक एरिया में भी अप्लाई करें फ्रेंड, ताकि अलग से ना लगे फेस और नेक। और इसको आप फिंगर की हेल्प से भी ब्लेंड कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो कोई स्पंज से भी अच्छे से ब्लेंड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ फिंगर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड किया है। और ये जो है लग, जब हम ब्लेंड करते हैं तो ऐसा लगता है थोड़ा वाइट सा है, बट जब ब्लेंड हो जाती है तो बहुत ही अच्छे से सेटल हो जाती है। फिर मैं इसको एज ए एक लेयर और लगा रही हूँ कंसीलर, ताकि थोड़ा सा कवरेज मिल जाए अंडर आई एरियाज़ और आइज़ पे। जहाँ पर भी आपको डार्क स्पॉट है उसको एक लेयर और लगा लीजिए और अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। मैंने यहाँ पर ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड किया है। और सेट करने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ लैक्मे का रोज़ पाउडर और इसको मैं सेम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ही अप्लाई कर रही हूँ इस तरह से डैब डैब करते हुए, ताकि थोड़ा सा कवरेज भी मिल जाए और makeup अच्छे से सेट रहे, लॉन्ग लास्टिंग रहे। तो पूरे फेस में भी मैंने अप्लाई कर लिया है। अब मैं आईब्रो फिल करने के लिए ले रही हूँ स्विस ब्यूटी का आईब्रो जेल EYELINER. ये पूरा किट में है, लाइक इसमें EYELINER भी है और आईब्रो फिल करने के लिए भी ब्रश भी दिया है, तो काफ़ी अच्छा है ये प्रोडक्ट। तो इसको मैंने अच्छे से आईब्रो फिल करी इसकी हेल्प से। और मैं आई शेडो के लिए अब ले रही हूँ ये WET N WILD का EYESHADOW palette. इससे मैंने ब्राउन शेड लिया है। पहले मैं क्रीज एरिया पे इस तरह से अप्लाई कर रही हूँ, एक लाइन ड्रॉ कर ली है। उसके बाद मैं ये जो आउटर कॉर्नर दिख रहा है वहाँ पर थोड़ा सा ब्राउन कलर प्लेस किया है और इनर कॉर्नर में फिर इस दोनों को ही कॉर्नर को ज्वाइन करते हुए अच्छे से ब्लेंड कर दिया है। तो थोड़ा सा ब्राउन शेड मैंने पहले यूज़ कर लिया था, फिर मुझे लगा कि थोड़ा पिंक और रेडिश makeup रहेगा तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, तो मैंने फिर इसी के ऊपर ये वाला EYESHADOW palette लिया है और इससे मैंने रेड कलर लिया है। ब्राउन के ऊपर ही मैंने सेम वैसे ही लगाया है, पहले आउटर कॉर्नर पे प्लेस किया है और इनर कॉर्नर पे, और इस तरह से लाइन ड्रॉ कर दी है क्रीज पे। और आईलिड पे मैंने बहुत ज़्यादा कलर नहीं अप्लाई किया है, हल्का सा आया है उसमें।
और आईलिड पे मैं अप्लाई कर रही हूँ, ये गोल्डन कलर इसमें दिया हुआ था, उसी फिंगर की हेल्प से इस तरह से प्लेस कर लिया है दोनों आइज़ पे, ताकि अच्छे से पिगमेंटेशन भी आ जाए और कलर अच्छे से आ जाए। फिंगर की हेल्प से ज़्यादा अच्छे से आता है। फिर सारी चीज़ों को अच्छे से ब्लेंड किया है। तो मुझे थोड़ा और गोल्डन कलर चाहिए था बिकॉज फेस्टिव लुक क्रिएट कर रही थी। तो मैंने यहाँ पर एक आईलाइनर है मेरे पास इस तरह का, उसको गोल्डन कलर मैंने लिया है उससे, और इस तरह से जहाँ पर मैंने गोल्डन आई कलर लगाया तो वहाँ पर लगाया है। और आईलाइनर के लिए फिर से मैं SWISS BEAUTY का जेल आईलाइनर लगा रही हूँ। ये बहुत ही अच्छा अफोर्डेबल रेंज का आईलाइनर है, जेल आईलाइनर है, लॉन्ग लास्टिंग है, स्मच प्रूफ है। अगर आप बिगनर हैं तो इस तरह से जेल आईलाइनर लगाना सीख रहे हैं तो ये ज़रूर ट्राई करिएगा। इसी से मैंने विंग निकाली है और इसी से मैं काजल को एज अ काजल भी अप्लाई कर रही हूँ। तो विंग निकालते हुए जो लोअर लाइन है, लेसेस है, जहाँ काजल लगाते हैं उसको ज्वाइन कर दिया इस तरह से, और इनर कॉर्नर को भी ज्वाइन कर दिया, जिससे आइज़ और बोल्ड एंड ब्यूटीफुल लगेंगी। तो इस तरह से मैंने लगाया। इसमें ब्रश दिया है, वही ब्रश मैंने यूज़ किया है। फिर मैंने फॉल्स लेसेस अप्लाई कर ली हैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप फॉल्स लेसेस नहीं लगाना चाहते हैं तो स्किप कर सकते हैं, बट उससे लुक बहुत ही अच्छा आता है, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। फिर मैंने मस्कारा अप्लाई किया है एंड लास्ट में जो कलर दिया हुआ था आई शेडो पैलेट में पिंक, उसको अप्लाई कर लिया एज ए ब्लेसर। और एज ए हाईलाइटर जो इसमें मैंने गोल्डन कलर लिया था आइज़ पे, वही मैंने अप्लाई किया है चिक पे, नोज़ पे एज ए हाईलाइटर और ब्रो बोन में। तो अच्छे से अप्लाई किया जहाँ जहाँ पर हाईलाइट करना था। एंड उसके बाद मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ हाईलाइटर को। और फिर मैं यहाँ पर ले रही हूँ लिप कलर। मैं रेड शेड ले रही हूँ, अगर आपको लाइट शेड पसंद है तो वो भी ले सकते हैं। मेबलिन का मैंने ये वाला लिया है। और अब लिप कलर लगाने के बाद लुक चेंज हो गया बिल्कुल और makeup कंप्लीट है फ्रेंड। नाउ makeup कंप्लीट है फ्रेंड। लुक को कंप्लीट करने के लिए मैं यहाँ पर नथ लगा रही हूँ बिकॉज मैं ट्रेडिशनल लुक क्रिएट कर रही थी karwachauth के लिए, और ज्वेलरी और साड़ी के साथ ये इस तरह का लुक आ रहा है फाइनल। हेयर स्टाइल के वीडियो ऑलरेडी सेपरेटली अपलोड है मेरे चैनल में, तो प्लीज़ चेक करिएगा। बहुत ही ईजी इजी हेयर स्टाइल अपलोड किए हैं स्पेशली karwachauth के लिए, तो आप चेक कर सकते हैं। और ये लुक।